यस, अपने अब एक और स्टूडेंट से मिलवाता हूँ, नाम है साहिल, जिनकी ऑल इंडिया 165 रैंक है और जिनको एनआईटी इलाहाबाद अलॉट हुआ है। तो सबसे पहले इस कॉलेज के लिए और इस रैंक के लिए आपको बहुत सारी शुभकामनाएं।
Thank you sir.
और मैं साहिल के बारे में सेशन स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूंगा, कई बार हमें लाइफ में कंफ्यूजन होता है या कई बार हम let start करते हैं, उसके बाद भी अगर प्रिपरेशन प्रॉपर की जाए तो उसका अच्छा रिजल्ट दिया जा सकता है। साहिल उसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। और मैं जितने अभी तक सेशन डाले आप उन सबको सुनिए, हर बच्चे की लाइफ सक्सेस स्टोरी बहुत अलग अलग होती है। जैसे Sahil basically belong to Nagpur, Nagpur से हैं, पर इन्होंने ग्रेजुएशन भोपाल से ही की है, एक्सलेंस कॉलेज से। ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद इन्होंने एमएससी में एडमिशन ले लिया। In fact MSc first year complete भी हो गया, पर इन्हीं के एक फ्रेंड ने, क्योंकि उसने यहाँ से पढ़ाई की हुई थी, अपनी अच्छी रैंक दी थी एनआईटी की, तो मन हुआ कि चलो NIMCET का एग्जाम देते हैं। और इन्होंने मार्च में फॉर्म भरा और एक्चुअल में अप्रैल मई से पढ़ना चालू किया। उस समय लॉकडाउन था तो फास्ट ट्रैक कोर्स ज्वाइन किया था, घर पे पढ़ाई करते थे, भोपाल में ही थे। और इतने कम समय में इन्होंने प्रॉपर एक एक क्लास अटेंड की, पुराने वीडियोस देखे, एक एक बात को समझा और आपके सामने रिजल्ट है। कई बार हम ये सोचते हैं कि इतना कम टाइम बचा कैसे करेंगे, पर आपके सामने ऐसे कई सारे एग्जाम्पल मैं बताऊंगा और देखते हो आप impetus gurukul की यही बात है खास कि आपने कब ज्वाइन किया ये इंपॉर्टेंट नहीं, ज्वाइन करने के बाद कैसे एफर्ट लगा ये इंपॉर्टेंट है। तो साहिल, आपकी लाइफ काफी अलग है, सबकी Life अलग अलग होती है।
Yes sir.
तो मैं चाहूंगा कि पहले आप अपनी लाइफ की जो सक्सेस जर्नी है, मतलब जैसे आपने ग्रेजुएशन किया, एमएससी किया, क्या करने जा रहे थे, एकदम से आपका ट्रैक चेंज हुआ, फिर प्रिपरेशन की और इतने कम समय में किस ढंग से प्रिपरेशन की, ये बच्चों को बताएं।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
क्योंकि जो बच्चे अब जैसे छह महीने बचे हैं तो कई बार उनको लगता है छह महीने में क्या होगा, पर आपने छह महीने से कम समय में ये रैंक अचीव की है।
Yes sir.
तो इस सब चीजों को आप डिटेल में बच्चों को बताओ जिससे कि वो आगे इस बात को समझें और सुने।
एक्चुअली मैंने रियल प्रिपरेशन जो बोलते हैं उसको मई में सर के फास्ट ट्रैक कोर्स के साथ ही शुरू किया था। फास्ट ट्रैक कोर्स के साथ जब मैंने मैं जुड़ा हूँ तो सब कुछ बदल चुका था। उस टाइम तक लॉकडाउन हो चुका था कोरोना के कारण, कोई भरोसा नहीं था पेपर कब होगा, कब हमें पूरा सब कुछ देखने मिलेगा। सर हमेशा सेशन लेकर के यही बोलते थे कि बस पढ़ाई करो और जब आएगा एग्जाम तब फेस कर ही लेंगे। मैंने बस छः महीने थे मेरे पास, मैंने पहले से एक अंदाज़ा लगा रखा था कि सितंबर अक्टूबर में पेपर होंगे और छः महीने का मैंने अपना एक पूरा प्रिपरेशन प्लान बनाया था। सर के फास्ट ट्रैक कोर्स से जुड़ने के बाद मैं धीरे धीरे अपने जो नोट्स हैं जो सर क्लास में पढ़ाते हैं, बेसिकली काफ़ी लोगों ने मेरे को सजेस्ट किया कि आप बुक्स प्रेफर करो, काफ़ी गाइड्स प्रेफर करो, लेकिन अगर मैं लिटरली बताऊं ये चीज़ सही सही तो मैंने एक भी बुक को सॉल्व नहीं किया है, ना ही एक भी गाइड सॉल्व की है। खरीदा जरूर, लेकिन वो वैसे के वैसे रखे रह गए। लेकिन और मैंने पूरी की पूरी पढ़ाई सिर्फ जो सर ने हमें नोट्स दिए, मैं डेली क्लास में सर के नोट्स बनाते गया और आखिरी दिन तक, last day of the exam, एग्जाम से एक रात शाम पहले भी मैं बैठ करके जो सर के जो नोट्स मैंने खुद लिखे थे, मैं सिर्फ उनको पढ़ा मैंने पूरी एक एक डिटेल्ड में, और सिर्फ मैंने कॉन्सेप्ट बिल्ड किया। इसके अलावा कोई बहुत ज़्यादा गाइड सॉल्व करना या एक गाइड को भी तीन चार बार सॉल्व करना, कुछ भी नहीं। एक बार भी मैंने कोई गाइड को सॉल्व नहीं किया है। जो सर हमेशा बोलते हैं कि कॉन्सेप्ट से पढ़ाई करो, मैंने बस वही चीज़ सर की फॉलो की है।
देखिए, जैसा अभी साहिल ने बोला, कितनी अच्छी बात है, आप लोग जैसे अभी पढ़ते हैं, ऑब्वियसली जिसको मान लो दो साल बाद एग्जाम देना, तीन साल बाद, उसके पास समय होता है, वो गाइड सॉल्व करे, पर जिसके पास कम टाइम है उसको स्मार्ट स्टडी करना चाहिए। साहिल ने वही किया। ऑब्वियसली क्या होता है, जब हम पढ़ते हैं तो क्लास के अलावा हम कई सारे और भी दोस्तों से, सीनियर से पूछते हैं, तो वो सलाह अपनी अपनी, क्योंकि हर बच्चे का अलग अलग तरीका होता है।
Yes sir.
एक बच्चा बोलेगा आप ये गाइड सॉल्व कर लो, मैंने आरडी की थी, एक बोलेगा एमएल करना, एक नहीं है, तो सबके अलग अलग पैटर्न होते हैं पढ़ने के। पर मेरा ये मानना है कि आप सबकी बात सुनो, पर अपने आप को असेस करो और पढ़ो। साहिल की सबसे खास बात यह थी, इसने कोई गाइड सॉल्व नहीं की, और मैं आज भी बोलता हूं, गाइड सॉल्व करने से सिलेक्शन ना पहले हुआ ना आज हुआ। गाइड सॉल्व करना सपोर्ट कर सकती है। आपका सिलेक्शन जब होगा जब आप बहुत स्ट्रांग बेस बना के, बेसिक बना के सॉल्व करोगे। और ये एक बिल्कुल एग्जाम्पल है, मतलब आप सोचिए कि फरवरी मार्च तक तो प्लान में भी नहीं था कि मेरे को NIMCET देना है, और सोचिए उसके बाद प्लान किया और केवल जो इसने बोला कि मई में ज्वाइन करने के बाद अक्टूबर, कितना कम टाइम था और इतने कम समय में पढ़ाई की। और यही मैं आप सबको बोलूंगा कि एक प्रॉपर तरीके से सिस्टमेटिक पढ़ने के रिजल्ट मिलते हैं। तो साहिल, पहले तो मुझे ये बताओ कि जैसे आपने बीएससी के बाद सोचा मुझे एमएससी करना है, वो क्या सोचा और कैसे आप एकदम से ट्रैक को चेंज किया, वो भी एक बार बताओ।
Yes sir.
बहुत बच्चे ऐसे होते हैं कंफ्यूज रहते हैं, तो उन बच्चों के लिए आपका क्या मैसेज होगा?
Yes sir. सर एक्चुअली मैंने एमएससी इसलिए ज्वाइन किया था क्योंकि मैं रिसर्च में जाना चाहता था, मेनली डीआरडीओ या इसरो में। लेकिन जब मैंने धीरे धीरे इसके बारे में खुद से पता करना चालू किया, स्टार्टिंग में तो ज़्यादा कुछ आइडिया मिलता नहीं है, काफ़ी कम लोग इस फील्ड की तरफ आगे बढ़ते हैं, तो कम, काफ़ी कम आइडिया था। फिर धीरे धीरे पता करने पे पता चला कि एमएससी मैथ से ज़्यादा आज की डेट पे डिमांड MCA की है, और काफ़ी मेरे दोस्त ऑलरेडी MCA कर रहे थे एनआईटी से ही सर के थ्रू पढ़ पढ़ करके। तो मैंने उनसे जब कांटेक्ट किया तो उनने सीधी यही बात बताई कि NIMCET क्लियर करो और एनआईटी में आ जाओ। अब मैंने जब ये चीज़ पता किया कि एनआईटी करने से जाने के बाद NIMCET MCA करने कर लिया हमने, उसके बाद हमारे पास इतने ओपन अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जैसे कि हम सीधा डीआरडीओ के लिए अप्लाई कर सकते हैं, डीआरडीओ में MCA के लिए डायरेक्ट वैकेंसीज है, इसरो में MCA के लिए डायरेक्ट वैकेंसीज है, तो हमारे पास काफ़ी वहाँ पे वैकेंसीज आ गई। अगर हमें इस फील्ड में नहीं जाना है, हमें प्राइवेट में भी जाने का अगर लास्ट टाइम हमारा कुछ ऑप्शन आता है कि हमें नहीं, हमें प्राइवेट में जॉब करनी है, तो वो भी एक तरीके से MCA में इतना ज़्यादा प्लेसमेंट है कि आप कहीं पे भी जाना चाहें, हर फील्ड आपके लिए उस टाइम ओपन हो जाती है।
बिल्कुल सही बात बोलिए साहिल। मैं आपने आपने जब बोला डीआरडीओ या इसरो, मैं आपको बताना चाहूंगा कि कई बार हम सोचते हैं कि एमएससी करके हम रिसर्च में जाएं, पर एमएससी के पास थोड़ी सी अपॉर्चुनिटी कम हो जाती है।
Yes sir.
जैसे मेरा एक स्टूडेंट है गौरव, जिसने आईआईटी रुड़की से MCA किया और उसने फिर डीआरडीओ ज्वाइन किया। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने MCA करके अच्छे कॉलेज से इसरो ज्वाइन किया या बीई करके। तो क्या होता है कि टेक्निकल डिग्री के बाद इन जगहों पे जाना आसान होता है कंपेयर टू नॉन टेक्निकल।
Yes sir.
तो जो आपका सपना था ना, वो एमएससी करके पूरा होता कि नहीं पता नहीं, पर अब जरूर पूरा होगा, ये बिल्कुल पक्की बात है, क्योंकि आपने एक अच्छा कॉलेज को चुन लिया है।
Yes sir.
तो मैं आप सबको यही बोलना चाहूंगा कि देखिए कितनी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको समझनी है कि आपके सपने को पूरा करने के लिए ऐसा तो नहीं आप गलत ट्रैक पकड़ लो या ऐसा ट्रैक पकड़ लो जिससे स्लो होते हो, वो भी समय रहते हुए करो। अच्छा, अब मैं जानना चाहूंगा, बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन रहता है कि जब ये पांच छह महीने बचे तो किस ढंग से प्रिपरेशन की और क्या स्टडी सेशन स्टडी आपका आर, आर रहता था और किस ढंग से अपने आप को तैयार करा आपने?
Yes sir. Yes sir. Actually मैंने एक पूरा प्रिपरेशन प्लान बना के रखा था अपने पास कि जैसे ही मैंने सर की क्लासेस ज्वाइन किया है तो सर मैक्सिमम थ्री क्लासेस, एक मॉर्निंग शिफ्ट में, एक आफ्टरनून और एक इवनिंग शिफ्ट, तीन क्लासेस हमारी होती थी। इसके अलावा सर ने हमें काफ़ी ज़्यादा पुरानी क्लासेस का वीडियोस प्रोवाइड किया, जो कि अब ऑब्वियस ही बात है पढ़ाना उस टाइम पॉसिबल उतना नहीं था, तो सर ने हमें पूरी वीडियोस प्रोवाइड की कि आप पूरी तरीके से अपनी प्रिपरेशन भी कर सके अदर हैंड पर। तो मैंने उन्हीं चीज़ों का पूरा फ़ायदा उठाते हुए अपने तरफ से डेली सर की तीन क्लासेस करने के बावजूद अलग से पांच क्लासेस किया है और डेली आठ क्लासेस करने के बाद ही मेरा टारगेट रहता था कि मैं आठ क्लासेस दिन में जब ख़त्म करूंगा तभी मैं रात को सोने जाऊंगा। और उस आठ क्लासेस के साथ मेरे को जो सर ने पढ़ाया है दिन भर में, मैंने आठ क्लासेस में जो कवर किया उसका रिवीजन, साथ में सर डेली डीपीटी और टेस्ट के लिए पेपर्स देते थे वो सारे सॉल्व करना, ये पूरा एक तरीके से मेरा डेली शेड्यूल बन गया था कि मेरे को इतना काम करने के बाद ही सोना है। ये पाँच महीने मैंने डेली आठ क्लासेस अटेंड किए तभी जाकर के पूरा कोर्स मैं खत्म कर पाया हूँ। जैसा कि सर बोलते ही हैं कि अगर आपके पास तीन महीने बचे हैं तो आप चार गुना तेजी से काम करो तो हो गया आपके पास पूरा साल भर का टाइम। मैंने भी बस वही सर का फॉलो किया रूल।
वेरी गुड। देखो साहिल ने बिल्कुल वही किया। अच्छा, अभी अभी जो आप लोग ये सेशन सुन रहे हैं और बहुत सारे बच्चों ने अभी ज्वाइन किया, देखिए कितनी अच्छी बात बोली। अभी भी मैं आप लोगों के, क्योंकि छह महीने बचा तो मैं बोलता हूँ सिक्स मंथ को ट्वेल्व मंथ बनाना यानी डबल पढ़ाई करनी, पांच महीने है तो ट्रिपल पढ़ाई करनी। इसने वही किया, साहिल ने आपके सामने एग्जाम्पल है। आप सबको भी बोलूंगा कि अभी जैसे दो क्लासेस चलती है, अभी सेकेंड दिसंबर से बहुत सारे बच्चे ज्वाइन हुए हैं और होते जा रहे हैं। उसमें क्या है, सबसे अच्छी बात यह है कि क्योंकि क्लासेस रिकॉर्डेड होती है, बाद में भी बच्चा देख सकता है।
Yes sir.
यही काम साहिल ने किया और यही बात मैं आपको बोलूंगा कि छह महीने है, अभी दो क्लास रेगुलर हो रही है वो अटेंड करो, साथ में जो पुरानी क्लासेस मैं देता हूं उनको भी एक एंड पे देखो, उनकी प्रैक्टिस करो। पूरा स्टडी मटेरियल आपके पास है, गाइड वाइड के चक्कर में मत पड़ो, क्योंकि अभी छह महीने जो बचा है, इन छह महीने अगर आपने प्रॉपर सिस्टमेटिक पढ़ाई कर ली तो नो डाउट कि आप अच्छा नहीं बहुत अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं। पर यह दिमाग में रखना है कि मुझे अपने नॉलेज और कंसेप्ट बनाना है और बहुत बेसिक से पढ़ाई करनी है। और इसका ऐसे कई सारे एग्जाम्पल आपको इम्पीटस में मिलेंगे और साहिल भी उसी में से एग्जाम्पल है। तो साहिल थैंक यू, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
Thank you sir.
एक बार फिर से आपको ढेर सारी शुभकामनाएं।
Thank you sir.
और मैं चाहूंगा अगर आपका लास्ट कोई मैसेज हो अपने जूनियर्स के लिए, या जो लोग कई बार चार पांच महीने का समय होता है, सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है जब बच्चों के पास टाइम कम होता है तो बहुत प्रेशर में आ जाते हैं और उन्हें डर अंदर रहता होगा कि नहीं, होगा कि नहीं।
Yes sir.
तो ये होगा कि नहीं जो वर्ड है ये बड़ा खतरनाक है।
Yes sir.
तो इस पे आपका अपना क्या मैसेज है बच्चों के लिए, और खुद क्योंकि आपने सिचुएशन फेस की, इनफैक्ट आपने एमएससी करने के बाद फर्स्ट ईयर के बाद ये सोचा है, तो और मन में डर होता है, तो आप इसका बिल्कुल अपने जूनियर्स को इसके लिए क्या मैसेज देना चाहोगे, मैं चाहूंगा आप बताओ।
Yes sir. Yes sir. एक्चुअली एक सिनेरियो मेरे पास बीच में आ गया था कि मेरे पास एमएससी के एग्जाम्स आए गए थे इसी बीच में जब लॉकडाउन चल रहा था उसी वक्त। तो मेरे पास दो ऑप्शन थे, या तो मैं एमएससी के एग्जाम पे फोकस करके वहाँ एमएससी का एग्जाम दूँ या फिर मैं NIMCET के लिए फोकस करूँ। तो मैंने उस वक्त एमएससी के सारे एग्जाम्स ड्रॉप कर दिए कि अगर एटीकेटी भी आई तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं NIMCET की प्रिपरेशन कर रहा था। मैंने सिर्फ इतना सोचा था कि मेरे को NIMCET में एक सीट चाहिए, बाकी कहाँ कौन मिल रहा है मेरे को मतलब उससे उस वक्त नहीं था। सिर्फ एक सीट के लिए मैं पूरी कोशिश अपनी कर रहा था और जब तक पेपर हुआ नहीं तब तक मैंने इस चीज़ का टेंशन लिया ही नहीं है बिल्कुल कि होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा, ये सब तो बाद की बात है, जब होगा तब की तब देखेंगे, नहीं होगा तो और भी ऑप्शंस ओपन है ही हमारे पास। तो सीधी सी बात है, हमें सिर्फ अपना जो काम कर रहे हैं पढ़ाई करना है, अभी पढ़ाई पे फोकस करते हैं, होना नहीं होना तो फिर सबके सबको पता ही है कैसे कितनी पढ़ाई है उसके हिसाब से होगा।
देखिए साहिल ने कितनी अच्छी बात बोली, मुझे बड़ा खुशी हुई कि आपने अपने एमएससी के एग्जाम को भी कंप्रोमाइज कर लिया, पर एक सीट है।
Yes sir.
और मैं हमेशा बोलता हूँ, कई बच्चे बोलते हैं ना कि सर वो ये इतनी कम सीट है, ये वो बोलता कितनी भी कम हो एक तो है ना, एक सीट है और आप अपने आप को अकेला सोचो आपको रिजल्ट मिलेगा। दूसरा होगा कि नहीं, देखिए ये मैं इसलिए बोल रहा हूं कि इस डर से जब आप बाहर निकल के करते हो ना तैयारी, तो आपको रिजल्ट मिलता है और हमेशा मिलता है अच्छा रिजल्ट। तो ये सब डर बाहर निकाल दो, अपने आप को फोकस करो, अपने एम को डिसाइड करो, अपने एम को कहीं पे लिखो और फिर उस पे एक्शन लेके पढ़ाई करो, मेहनत करो। आप जो लाइफ में सोचते हो वो मिल सकता है, बस शर्त है कि आपका एक्शन प्लान बहुत स्ट्रांग होना चाहिए और उसमें कहीं कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। जैसे जब तक इसका एमएससी था कर रहा था, पर जहां इसको समझ में आया कि मुझे MCA करना, आप देखो एमएससी का पेपर छोड़ दिया। ये ये एक चीज होती है कि पहले डिसाइड था कि एमएससी करना है, बाद में लगा नहीं करना, तो देखो क्या हुआ कि फोकस क्लियर था, इसलिए कंप्रोमाइज एमएससी पे हुआ, MCA पे नहीं। तो हम ऐसे ध्यान रखें कि हम जो अपने एम को बनाएं उस एम को फोकस करें, उसके साथ के सारे कंप्रोमाइज कर लें, पर एम पे कंप्रोमाइज ना करें। चलो इसी शुभकामना के साथ ये सेशन एंड करता हूं। सारे सेशन बहुत ध्यान से सुनिए, पूरे सुनिए, वो कहीं ना कहीं आपकी लाइफ को रिलेट करेंगे और कोई भी एक सेशन आपको स्ट्राइक कर गया तो आपकी लाइफ डेफिनेटली चेंज हो जाएगी। All the best and thank you.
Thank you sir.